हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। और मेरे वीडियो को देखिए, लाइक कर दीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और आशा करते हैं आप लोग अच्छे ही होंगे, अच्छा ही रहना चाहिए, अपने घर में सबको अच्छे से रहना चाहिए। और आज हम बनाने जा रहे हैं छोला भटूरा। और ये शिवांश और स्मृति बोल रहे थे, मम्मी छोला भटूरा बनाओ तो वही बनाने जा रहे हैं। तो हमने देखिए, ये मैदा हमने ले लिया है और मैदे में मैंने मैन डाला है और ये कसूरी मेथी हम डाल रहे हैं और इसमें मैंने और इसको हम सोडा अच्छे से और ये मैन उन सब मिला के अच्छे से इसको हम रखेंगे, इसको गूँथ करके ताकि ये अच्छे से फूल जाए। और इधर मैंने कुकर में काबुली चना देखिए है, इसको हम उबालेंगे। तो इसलिए हमने उसको धो के रखा है, अभी हम उबालेंगे इसको। और देखिए मैंने मैदे में नमक और सोडा और ये मैन जो डिब्बे में मैंने बगल में डिब्बा है, उसमें ये मैं ये इसमें डाल दूँगी। मैन मैन देने के लिए रिफाइन है ये। और नमक डाला और सोडा डाला और कसूरी मेथी मैंने डाला इसमें, ताकि इसको अच्छे से मिक्स करके, अच्छे से मिक्स करेंगे इसको और सान करके रख देंगे थोड़ा फूलने के लिए, आधा घंटा के लिए। और ये मैंने रखा है और कुकर में मैंने चा, ये काबुली चना हम इसमें डाल करके सोडा रख रहे हैं उबलने के लिए, क्योंकि तब तक उबला जाएगा। और मैंने उधर रखा है गूँथने के लिए आटा और शिवांश को हम भेजे हैं दही लाने के लिए दुकान से, क्योंकि मेरे घर पे दही नहीं थी तो दही दुकान से मंगाने के लिए उसको भेजे हैं, गया है लाने के लिए। वो लेके आएगा तो हम उसमें डालकर उसको गूँथेंगे। और ये मैंने थोड़ा सा उसमें दूध भी डाला था, थोड़ा सा उसमें दूध भी डाल दिया था, ताकि वो वो दोनों दही और दूध दोनों पड़ता है छो, छोले भट, अरे भटूरे में, सॉरी मैंने छोला बोला, भटूरे में दूध दही बराबर थोड़ा थोड़ा दोनों पड़ जाता है। तो मैंने थोड़ा उसमें दूध डाल दिया पहले और दही शिवांश लाने गया है, लेके आएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी। और ये मैं चना, काबुली चना मैं रख रही हूँ उबालने के लिए, इसमें मैंने सोडा डाला है और खड़ा ये खड़ा मसाला मैं डाल रही हूँ और सूखा मिर्चा दो तीन डाली और इलायची है और तेज़पत्ता डाल करके मैं रख दूँगी उबालने के लिए। तब दो तीन सीटी लगा देंगे आँच कम करके, तब तक ले उबलाएगा, तब तक ले मैं इसको गूँथ करके आटा रख दूँगी। तब दोनों ठंडा हो जाएगा, अरे चना फिर ठंडा हो जाएगा तो उसके बाद हम बनाएंगे। और अभी समय है तो आधा आधा घंटा के लिए मैं आटा गूँथ करके रख दूँगी।
क्योंकि अभी अभी शाम होने वाला है, शाम का मैं वीडियो बना रही हूँ। तो वही अभी तो कोई खाएगा नहीं तो इसलिए उसको आटा मैं रख दूँगी गूँथ करके ताकि वो फूल जाए अच्छे से। और ये मैं कुकर में इसको अच्छे से बंद करके रख दूँगी ताकि ये उबला जाए। और ये मैंने रख दिया है चना हमारा, ये देखिए एक सीटी चना चना एक सीटी लग गया भी है। और देखिए मैंने आटा भी लगा दिया है और तोप करके मैं रख दे रही हूँ उसको ताकि वो फूल जाए। और ये मैं इधर अपना हाथ धो लूँगी क्योंकि आटा लगा था तो हाथ में ये हाथ कड़क हो जाता है, आटा उसमें लगा रहता है तो इसलिए मैं कढ़ाई में धो लूँगी। धो कर के इसी में क्योंकि आलू, प्याज और टमाटर वमाटर है, सब काटना हमको है। तब तक लिए चना हमारा उबलाएगा और आटा हम रख दिए फूल जाएगा। तब तक तो हम रेडी कर लेते हैं अपना। ये प्याज और ये टमाटर हुआ, मिर्चा हुआ, सब मैं काट के लहसुन वहसुन छील करके रख लूँगी। और ये देखिए मैंने दो टमाटर ले लिया है और तीन प्याज ले लिया है। इसको मैं काट रही हूँ और ये स्मृति और ये सृष्टि दोनों अगल बगल बैठ करके देख रही हैं लोग कि कब बनेगा, हम लोग खाएँगे। बच्चे लोग को आप लोग हम समझ सकते हैं कितना एक्साइटेड होते रहे, होते हैं क्योंकि जो कोई नया डिश बनाओ तो बच्चे लोग सोचते हैं कब मिले, कब खा लें। और ये आप लोग समझ, ये तो आप लोग जानते ही हैं कि बच्चे लोग ये कितना ऑयली सामान खाने में दिलचस्पी रखते हैं। ये पूड़ी और पराठा वराठा तो बहुत खाते ये लोग हैं। तो वही सोच रहे हैं लोग कब बनेगा, हम छो, भटूरा और छोला हम कब खाएँगे। तो वही लोग बैठ के इंतज़ार कर रहे हैं। तो वही हम बोल रहे हैं अभी तुरंत थोड़ी बनेगा, अभी उसको हम रखे हैं उबालने के लिए और आटा गूँथ के रखे हैं, जब तक ले फूलेगा नहीं तब तक ले कैसे बनेगा। तो वही बैठ के इस स्मृति देख रही है कि मम्मी कैसे कैसे कर रही है। और देखिए मैंने प्याज छील लिया है, तीन मैंने बड़ा बड़ा प्याज ले लिया था, उसको मैंने अच्छे से छील के धो लिया है। अब इसको हम काटेंगे और ये मसाला मैं मिक्सर में रख रही हूँ इसको पीसने के लिए। लहसुन और एक मैंने प्याज थोड़ा थोड़ा बारीक करके रखा, उसको भी मैं उसको भी मैं पीसूँगी उसमें, क्योंकि थोड़ा मसाला उसमें गाढ़ा हो जाएगा। और ये मैंने धनिया और जीरा मरीच और सूखा मिर्चा और लहसुन और मसा, गरम मसाला मैंने उसमें दे दिया है पीसने के लिए। और वो सी स्मृति लेके गई है मिक्सर में, बोली मम्मी दो हम चला दे रहे हैं, क्योंकि बगल में ही मिक्सर रखा है सिलाई वाली मशीन पर। तो बोल रही है दो मम्मी हम चला के दे रहे हैं अभी। वो आप लोग आप लोग जनबे अगर बच्चे लोग को कोई कुछ भी रहे तो खाने के लिए वो कुछ भी करते हैं। तो वो बोली दो मम्मी हम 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 चला दे रहे हैं मिक्सर। और ये शिवांश बैठ के ये मोबाइल पकड़ा है, उसमें वो देख भी रहा है, कुछ लिख भी रहा है और मोबाइल भी पकड़ा है। क्योंकि बगल में ट्राईबोर्ड है ना, तो ट्राईबोर्ड मेरा टूट गया है तो हिलता है, तो इसीलिए पकड़ा है उसको, एक हाथ से लिख भी रहा है उधर बैठ कर के। तो ये मैं और स्मृति और सृष्टि गई है टीवी देखने के लिए।
और देखिए मैंने कढ़ाई रख दिया है बनाने के लिए, शाम हो गई है। अरे छः बज, साढ़े छः हो रहा है। तो ये बनाने के लिए मैं अब जा रही हूँ बनाने, क्योंकि बनाने का टाइम भी हो गया था, तब बज रहा था, पाँच उच बज रहा था तब। साढ़े चार, पाँच बज रहा था तब मैंने आटा आटा लगाया था। अब अब बज रहा है छः, साढ़े छः हो रहा है। तो मैं अब बनाने के लिए रेडी कर क्योंकि बच्चे लोग बहुत हो रहे हैं, बोले मम्मी कब बनाओगी? तो वही अब हम कढ़ाई रख दिए हैं गर्म होने के लिए। और मेरी कढ़ाई गरम हो गई है, मैंने इसमें तेल डाल दिया है। और मैंने प्याज देखिए, मैंने बारीक बारीक काटा है, ज़्यादा बारीक नहीं, मैंने थोड़ा थोड़ा मनु जैसे बीच वाला रहता है, उसमें तीन चार टुकड़ा कर दिया है, जैसे पतला वैसे खा, पतला पतला काट के फिर मैंने तीन चार टुकड़ा कर दिया है। और देखिए मैंने बारीक बारीक, उतना बारीक नहीं है तभी मैंने काटा है। और मैंने देखिए गर्म हो गया, मैंने ते, मेरा तेल तो उसमें मैंने तेज़पत्ता डाल दिया और थोड़ा मसाला, गरम मसाला का मैंने तड़का दिया है और सूखा मिर्चा मैंने दो डाल दिया था और इसमें मैंने तोड़ करके पहले इकट्ठा करके रख दिया था, तभी मैंने तड़का दे दिया और प्याज मैं भून रही हूँ, क्योंकि मैं प्याज भून रही हूँ, इतना प्याज था, तीन मैंने काटा था ना तो वही प्याज है तीन और एक मैंने छोटा सा दिया था अलग से पीसने के लिए उसको। मिक्सर में मैंने अलग से वो ग्राइंडर में दिया था, अलग से छोटा सा था और ये तीन मेरा प्याज है, इसको मैं भून रही हूँ। और मैंने तीनों, अरे टमाटर भी मैंने पीसने के लिए दिया था। दो टमाटर मैंने दिखाया था ना तो उसको भी मैंने ग्राइंडर में पिसवा दिया था कि ताकि वो भी थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा मसाले में। वो चारे काबुली चना छोले में उसका जूस जो रहता है वो गाढ़ा हो जाएगा। और देखिए मेरा ये, मेरा आटा एकदम फूल गया है। मैं वही देख रही हूँ कि आटा फूला है कि नहीं तो आटा मेरा फूल गया है और मेरा प्याज देखिए भुना गया है। देखिए मेरा प्याज भुना गया है और इसमें मैं मसाला डाल रही हूँ, जो मैंने मसाला दिया था स्मृति को पीसने के लिए, वही मसाला है। तो उसको मैं डाल रही हूँ भूनने के लिए। और ये और देखिए मैंने मसाला डाल दिया और जो ग्राइंडर में लगा था तो वो भी हम थोड़ा सा पानी डाल के उसको धो कर के डाल देंगे ताकि उसमें मसाला ज़्यादा लगा रहता है तो वो हम उसमें डाल देंगे, वो भी भुना जाएगा। और उस देखिए हमने डाल दिया, उसमें हल्दी डाल रहे हैं और नमक डाल के उसमें हम तोप देंगे इसको, थोड़ा आँच कम करके और अच्छे से मसाला को भूनेंगे ताकि वो तेल अच्छे से छोड़ दे मसाला। और देखिए मैंने सब डाल दिया है, अब इसको हम तोपेंगे कि भुना जाएगा तब इसमें हम डालेंगे। और देखिए मैं नमक डाल रही हूँ और हल्दी मैंने पहले डाल दिया, आप आप लोग देखे होंगे। तो वही अब नमक डाल के अब इसको हम ढक देंगे थोड़ा। और मेरा चना देखिए उधर कुकर में उबला गया है, मैंने कुकर बंद किया है ताकि उसमें का जो गरम थोड़ा गैस निकाल के मैंने बंद कर दिया है ताकि उसमें रहे, वो रहेगा, गरम रहेगा। और मेरा उधर आटा है, अब उसको मैं आटा बनाऊँगी अब।
देखिए मेरा टमाटर जो मैं बता रही थी, मैंने दो दिया था पीसने के लिए, वो पीसा, पीस करके मैंने अलग रख दिया कटोरा में। तो वही अब उसको मैंने मसाला भुना तो उसमें मैं टमाटर भी डाल दूँगी ताकि वो भी अच्छे से मसाला में मिक्स हो जाएगा और भुना जाएगा अच्छे से उसको भी, ताकि वो जो छोले में जो गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा थोड़ा तो इसलिए हम उसको थोड़ा ढक दे रहे हैं और मसाला को अच्छे से भून लेंगे। देखिए मेरा अच्छा मसाला भुना जा रहा है, भुना गया है। और मैं इसमें अब डालूँगी जो चना मैंने उबाला था तो वो डालूँगी। इसमें मैं आधा डाल के थोड़ा मसाले के साथ मैं इसको मिक्स कर दूँगी। ये जो है कलछुल है उससे मैं मिक्स कर दूँगी ताकि वो मसाले के साथ वो अच्छे से थोड़ा मोटा हो जाए। और आधा मैंने उस कुकर में छोड़ दिया है, वो इसमें हम डाल देंगे इसको। देखिए मैंने उसको अच्छे से मैश कर दिया था, आधा आधा में इसमें देखिए है मेरा, तो इसमें मैं उसमें और डाल दूँगी। और जो उसमें कुकर में पानी था तो वो भी हम उसको उसी में डाल दिए हैं। और देखिए मेरा ये मैं भटूरा बना रही हूँ उधर, इधर मैं भटूरा बना रही हूँ, उधर मेरे देखिए मेरा भटूरा बन रहा है। मैंने अभी पहली बार बनाया है। और देखिए मेरा, मैंने पहली बार बनाया भटूरा। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसा मेरा भटूरा बना है। और देखिए मैं सारा इसी तरह बना लूँगी। देखिए मैंने दो तीन निकाला और ये देखिए अभी डाले हैं दूसरा। और निकाल उसमें रोटी वाले डब्बे में मैंने निकाल के और रखा है। और मेरा इधर छोला तैयार हो रहा है ताकि गरम गरम दोनों रहे तो एक ही साथ खाएँ लोग। इसके पापा भी दुकान से आ गए हैं तो इसीलिए हम दोनों गरम गरम रहेगा तो दोनों देंगे खाने के लिए। और देखिए मेरे बच्चे बैठ के, स्मृति बैठ के इंतज़ार कर रही है कि देखिए थाली लेकर के कब मम्मी देगी हम खाएँगे। और ये सृष्टि भी वो आ रही है, जा रही है कि हम भी कब खाएँगे। और इसके पापा भी बैठे हैं बगल में, क्योंकि दुकान से अभी आए हैं तो थोड़ा टीवी देख रहे हैं, तो अभी उनको भी हम देंगे खाना खाने के लिए। देखिए मेरा भटूरा है कैसा वो फूला फूला है ना, आप लोग भी देखिए खा लीजिए, बताइएगा कमेंट में कैसा बना है। मैंने तो पहली बार बनाया है। तो देखिए मेरा छोला भी तैयार हो गया है। देखिए कैसा लग रहा है हमारा छोला। जो आधा मैंने चना था, काबुली चना, मैंने इसमें मिक्स कर दिया था और उसमें आधा उसी तरह खड़ा करके डाल दिया था और अच्छे से उसको तोप दिया था कि ताकि वो धीरे धीरे पक जाए उसमें। और देखिए मेरा हो गया है छोला। और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा मेरा छोला भटूरा कैसा लग रहा है। मेरे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। Bye bye.